जब नहर में पानी नहीं होता है तो इसी टीबूल के माध्यम से खेतों में पानी भारा जाता है पीछे का चक्का पूरा सिलीप कर रहा था तो भाई मैं आज तो पूरा गिरने से बचा हेलो गाईज वेलकम बेक टू माई न्यू ब्लॉग गुड मॉर्निंग गाईज और अभी मॉर्निंग का साथ बज रहा है और मैं अपने खेत साइड आया हूँ तो आज मैं पूरा अपना खेत जो है घुमूँगा और आपको भी मैं दिखाऊंगा कि आखिर ग्रामीड का जीवन कैसा होता है और देखिए इधर पूरा खेत ही खेत है और इसमें हमारा भी खेत है तो अभी जिस जहां मैं खड़ा हूँ इसको छोरा बोला जाता है और इ प्ल dar को पड़ेंगा ओभी मैं दिखाऊंगा और इदर खेत ही खई धान को रोप दीया गया है रोपे हुए हमको लगता है दस दिन हो ग्या है तो देखि ये पूरा धान है और इधर सोहनी चल रहा है सोहनी का मतलबना जो ऐसक के अगलब-गल बहुत शारी घास होती है तो तो उसको लिखाला जाता है तो उसको सोनी बोला जाता है सौ मीटर आगे आने के बाद एक जो है एक टेबुल पड़ा टीबुल गाउं में इसको टीबुल बोला जाता है जब जो है पानी जब नहर में पानी नहीं होता है तो इसी टीबुल के माध्यम से खेतों में पानी भर प्रूप यहां में आयेंगे तो आपको आम हुआ पर बहुत सारा बहुत बाराइटी मिलेगा तो बारी ऐसा ही बारी होता है और यह नहर है मतलब गंगाजी से इसको सप्लाइब दिया जाता है पानी का और जब इसमें पानी नहीं होता है जब इसमें पानी नहीं होता है तो फिर वो टेबुल से खेत में सिचाई की जाती है वैसे पानी तो इसमें बराबर रहता है अभी धान का मौसम चल रहा है तो इसमें पानी तो देखिए अभी भी पानी आ रहा है तो कुछ इस प्रकार का नहर बोला जाता है ये उतनी बड़ी नहर तो है नहीं मतलब जिसे इसाब से खेट होता है उसे इसाब से नहर का पानी का सप्लाई भी होता है और देखिए उधर उधर भी खेत है और ये पूरा इधर खेत ही खेत है तो कुछ ऐसा आपको यहाँ से दिरिश से देखने को मिलेगा गाइज अभी मैं जहां खड़ा हूँ ये गंगा के बैंक साइड वाला एरिया है मतलब तट वाला जब भी बाड आता है तो फिर ये एरिया जो है पूरा पानी से भर जाता है तो अभी बाड़ आकर फिर पानी घड़ गया है गंगा जी का जिसके वज़े से येरिया जो है पुरा जो जमीन देखिए पुरा खाली दिख रहा होगा और ये जमीन बलुवट है मतलब बालु वाली मिट्टी है और यहां पे अगर देखा जाए तो आपको पनुवा बैगन जो भी बालु मिट्टी पे मतलब होने वाली सब्जी है यहां पे प्रॉपर होता है और देखिए अगर यहां पे अगर आप साम को आएंगे तो आपको डरावना सा लगेगा ती से मैंने पूछा तो वो बता रहे थे कि अभी जब बाड आया था तो जहां पे मैं ख केली में मैं आपको जंगल दिखा रहा हूं ठीक है मैं जिस जगा खड़ा हूं इसी के जस्त थोड़ा सा बगल में गंगा जी का पानी अभी भी लगा हुआ है और देखिए कुछ ऐसा यहां पे आपको नाव भी मिलेगा नाव भी है तो और जो उपर वाला हिस्सा दीख र लगा हुआ है और बीच में लोग रहते हैं तो जाना रहेगा तो फिर पानी क्रॉस करके ही जाएंगे नाव भी लगी यह ताकि ज्यादा अगर गंगा जी का पानी बढ़े तो यहां पर जो लोग रहते हैं उनको नाव से पहुचाया जाए तो कुछ चीज प्रकार के यहा बहुत साहरा और उधर मेन गंगा जी है उधर तो बाई एकदम एडवेंचरल प्लेस यह लग रहा है वाई फैनली मैं खेत साइट से अपने घर की उर चला आया चूंकि धूब भी बहुत तेज हो रहा था जिसके वजह से हमको बहुत ज्यादा पसीना हो रहा था ठीक है औ और उधर जो है बालू वाला एरिया था बालू और पानी भी लगा था तो जिसके वजह से हमारी बाईक जो है सिलीप करने से बच गई चक्के में जो है माटी लग गया है और और ज्यादा माटी लगा था थोड़ा में स्पीड में बाईक चला दिया था तो जिसके वजह से थोड़ा जो है माटी कम हो गया है नहीं तो बाइक मेरी पीछे का चक्का पूरा स्लिप कर रहा था तो भाई मैं आज तो पूरा गिरने से बचा ठीक है और पिछले में ही लगा क्योंकि पिछला वाला मैं बैटता था तो यह ओजन हो जाता था अगर यह वीडियो आपको अच चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में गुडबाय टेक केर